Hi everyone, so welcome back to the Constant Guide. So मतलब बहुत खुशी हो रही है, आज ये अपनी पहली क्लास है। और उसके बाद इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि आपके एग्जामिनेशन में पाँच दिन बचे हुए हैं। आपका जो मेन एग्जामिनेशन है 2022 का लास्ट एग्जामिनेशन। सो पाँच दिन बचे हैं और पाँच दिन पहले मैं आपको हमेशा ये रिकमेंड करता हूँ कि आप पाँच दिन के पहले जो आपने अभी तक के मॉक टेस्ट लगाए हैं उनके क्वेश्चन जो आपने गलत किए थे या फिर जो आपने लाइक छोड़ दिए थे, जिनके भी कॉन्सेप्ट आपने या फिर कुछ आपको हाईलाइटेड क्वेश्चन मिले होंगे जिनको आपने बुक मार्क किए होंगे, उनको जरूर रिवाइज कर लेना। और यहाँ पे हम लोग आपके कैसे हेल्प करेंगे, यहाँ पे मैं आपकी हेल्प ऐसे करूँगा कि अपन क्या कर रहे हैं कि 10 साल के पेपर उठा के मैथमेटिक्स के जो एसबीआई के टॉप टॉप मतलब क्वेश्चन है, जिनको अक्सर जिस टाइप का क्वेश्चन या फिर जिस तरह क्वेश्चन वो हर बार पूछता है, उनको यहाँ पे आप करवाने की कोशिश करेंगे। आप, आप में से ऐसे कई लोग होंगे जिनके बेसिक्स क्लियर नहीं होंगे, जो थोड़ा थोड़ा वीक होंगे, जिनको लगता है कि अभी तैयारी उनकी पूरी नहीं है, तो उनके लिए भी मैं बता रहा हूँ कि हम यहाँ पे सारा टाइप कवर कर देंगे। उस टाइप में जो भी मैं मेथड बताऊंगा वो कोई शॉर्टकट मेथड होगा या फिर ऐसा तरीका होगा जो कि आप एग्जामिनेशन में डायरेक्टली लगा सकते हो। तो आप चाहे तो तरीकों को रट सकते हो, अगर उस टाइप का क्वेश्चन आए तो आप उनको अप्लाई कर सकते हो डायरेक्टली। मैं हमेशा एक बात ये बोलता हूँ कि always remember two methods. Two methods मतलब क्या होता है कि जब भी आप एग्जामिनेशन की तैयारी करने, एग्जामिनेशन देने जाते हो ना, तो it's like a war, you have to prepare for a war. तो आपको क्या करना होता है, एकदम फुल्ली तैयार होना होता है। मतलब आपको जो बेसिक टैक्टिक्स है वो भी आनी चाहिए और जो आपको वहाँ पे लगानी है वो भी आनी चाहिए। तो जो लगानी है वो टीचर आप लोगों को पढ़ाते हैं, वो हम लोग आपको बताएंगे कि मतलब बेसिकली कैसे आप शॉर्टकट से कैसे क्विक आंसर निकाल सकते हो, क्योंकि 20 मिनट में आपको 35 क्वेश्चन बनाने हैं तो ऑब्वियसली हम बेसिक मेथड से निकालने जाएंगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। साथ में आपको लेकिन बेसिक मेथड जरूर पता होना चाहिए जिससे आपका फंडामेंटल क्लियर हो कि कोई चीज़ क्यों हो रही है। जब कोई चीज़ क्यों हो रही होती है और उसके थ्रू थ्रू हम शॉर्टकट बनाते हैं तो वो आपके दिमाग में बहुत दिन तक रिटेन रहती है, बहुत लॉन्ग टाइम रिटेन रहती है। ठीक है, तो ये बात भी हम ध्यान रखेंगे, ये बात आप ध्यान रखिएगा। साथ में मैं दो बैचेस की बात करने वाला हूँ। जैसे मान लीजिए कि अभी आपका पीओ का प्री हो जाएगा, उसके जस्ट बाद हम क्या करेंगे, एक मेंस की क्लास लगाएंगे जिसकी हफ्ते में एक वीडियो में डाला करूंगा सिर्फ। वो वीडियो में हम क्या करेंगे, कुछ मेंस लेवल के डीआई, मेंस लेवल के अच्छे अच्छे क्वेश्चन को कवर करेंगे, जिसमें आपका SBI clerk mains, SBI PO mains, वो दोनों का कंटेंट उसमें आपको मिलेगा। दूसरा एक हम क्लास डालेंगे, एक वीडियो में डालूंगा हफ्ते में, वो हो गया आपकी फाउंडेशन की। फाउंडेशन की किसके लिए, जो बच्चे एकदम वीक हैं, जो एकदम नए हैं, अभी स्टार्ट कर रहे हैं, जिनको बेसिक मेथड्स नहीं पता, कैलकुलेशन पे कैसे काम करेंगे, माइंड में कैसे मैं कैलकुलेशन करता हूँ, वो चीज़ें सब सिखाऊंगा मैं आपको फाउंडेशन वाली क्लास में। ठीक है, तो इसके दोनों के अनाउंसमेंट बाद में कर देंगे। अभी देखते हैं आज जो पार्ट वन हम कवर करने जा रहे हैं वो, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपके सामने दस क्वेश्चन यहाँ पे मैं रखूंगा। लगभग ये जो सारे क्वेश्चन हैं ये आपके लास्ट के टेन ईयर्स में आए हुए क्वेश्चन हैं और दस अरिथमेटिक क्वेश्चन मैंने अभी स्टार्ट किए हैं। बाद में और क्वेश्चन भी आपको मिल जाएंगे अगली वीडियोस में, लेकिन अभी टेन अरिथमेटिक के अच्छे अच्छे क्वेश्चन जो लोग भाई एसबीआई कई बार पूछता है या फिर उस टाइप के पूछता है।
आप क्या करोगे, जब मैं क्वेश्चन दिखाऊंगा तो आप पॉज करके खुद से करने की कोशिश करना, जो भी आपको बेस्ट मेथड आता है। फिर मैं आपको तरीका बताऊंगा कैसे इसको जल्दी कर सकते हैं जिससे आप भूलो भी ना, आपको फाउंडेशन मेथड भी आपका क्लियर हो, ठीक है। तो I hope अगर आपने पॉज करके देख लिया, कर लिया होगा। अब देखते हैं जरा कैसे करते हैं इसको। दिख रहा है वो क्वेश्चन ना, देखो मग और बॉटल का ना आपको सीपी दिया हुआ है, उसके बाद शॉपकीपर ने क्या किया, मग को 10% और बॉटल को 20% प्रॉफिट पे बेच दिया। उसके बाद डिस्काउंट भी ऑफर करता है 10% और 5%। तो मार्क पर प्राइस पूछा है मग और बॉटल का, ठीक है, करते हैं। देखिए सबसे पहली बात तो आपको जब भी सीपी एसपी एमपी का ये आ, रहता है क्वेश्चन मिलता है, तो एक जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो आपको हमेशा पता होना चाहिए कि होता क्या है कि आप सीपी लेते हो, ठीक है, सीपी कुछ मार्कअप करते हो, ठीक है, तो आपको एमपी मिलता है, समझ रहे हो। मतलब कोई सामान आप लेते हो सीपी पे, कॉस्ट प्राइस पे लेते हो, उसको कुछ मार्कअप करते हो, बढ़ाते हो, तो मार्क प्राइस मिलता है जो चिपका होता है, लेबल पे लगा होता है, ठीक है। उसके बाद आप कुछ उनको डिस्काउंट देते हो, छूट देते हो, ठीक है, छूट देते हो, फिर फाइनली आपको मिल जाता है एसपी, ठीक है। और सीपी से एसपी के बीच जो रिलेशन होता है वो आपका प्रॉफिट लॉस का होता है, ये आप हमेशा याद रखना। डिस्काउंट एमआरपी पे मिलता है, मार्कअप सीपी पे होता है, और प्रॉफिट लॉस आपका सीपी एसपी पे, सीपी पे होता है जनरली, अनटिल अनलेस मेंशन ना हो, ठीक है। चलिए अब ये बेसिक फंडा अगर आपका क्लियर है ना, तो आप इसको क्वेश्चन को बेसिक मेथड जो ये मैंने बताया इससे ही कर लोगे। आपको मग बॉटल का सीपी दिया है ना, आप लिख लो यहाँ पे, ये आपका मग है और ये बॉटल, ये आपका थ्री इस टू टू दिया हुआ है हमको सीपी। फिर आपको ten percent five twenty percent profit है, तो अगर प्रॉफिट दिया है तो अपन एक काम करते हैं ना, एसपी निकाल लेते हैं, इसका जरा प्रॉफिट बताना। अब एक बात बताओ, अगर मैं इसी पे टेन परसेंट प्रॉफिट निकाल दूं तो इसका टेन परसेंट वैल्यू कितना होगा बताना। थ्री का टेन परसेंट होता है पॉइंट थ्री, तो ये वैल्यू आ जाएगी थ्री पॉइंट थ्री, ध्यान से देखना। ऐसे ही जो आपका बॉटल है, बॉटल का ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट है, तो बॉटल का ट्वेंटी परसेंट कितना होगा, दो का बीस परसेंट आपका होता है पॉइंट चार, मतलब चालीस पॉइंट वो, ठीक है, तो आपका हो जाएगा टू पॉइंट फोर। तो इससे क्या है कि आपको मग और बॉटल के ये दोनों रेशियो निकल जाएंगे। क्या है ये एसपी, आपको एसपी का रेशियो मिल जाएगा, ठीक है। जैसे ही आपको एसपी का रेशियो मिला, अगर एसपी का रेशियो मिल गया और हमको डिस्काउंट दिया है, तो आप डायरेक्ट रेशियो से आप मग और बॉटल का एमआरपी निकाल सकते हो। कैसे, जैसे एक बात बताता हूँ, जैसे मान लो एसपी अगर गिवन है तो अपन डायरेक्टली लिखेंगे एमपी पहले वाले का, मतलब मग का कितना होगा पता है आपको, ये 3.3 है, मतलब एसपी। अब एक बात बताओ, आपने एसपी पे 10% की छूट दी थी ना, तो एमपी पे जैसे मान लो वो 100 था तो वो 90 हो गया, तो ये जो एमपी की वैल्यू मुझे निकालनी है तो मैं क्या करूंगा, 3.3 में 100 बाई 90 से डिवाइड कर दूंगा, ठीक है, चलेगा। दूसरा, अब मुझे मान लीजिए बॉटल के निकालना है तो मैं बॉटल का एमपी लिखूंगा और सिमिलरली वैसे निकाल लूंगा। ये 2.4 है इंटू, अब वहां पे आपने 5% दिया है तो वही बात है, 100 से 95 हुआ है तो आपको एमपी चाहिए, तो क्या करोगे, 100 बाई 95 निकाल लोगे, ठीक है। I hope ये आपको मेथड पता होगा, रेशियो सिंपल से लिखना है, ठीक है। अगर आपको एसपी दिया है, ये एसपी हुआ, ये डिस्काउंट, ये आपका एसपी हुआ, ये आपका डिस्काउंट परसेंटेज लगा और ये आपका एमपी आ गया, ठीक है। अब हमसे ना इन्हीं का रेशियो पूछा है, कुछ नहीं करना है, डिवाइड कर दो, डिवाइड कर दो इसको। देखो अब इसको डिवाइड करो कैसे कटेगा, पहले 100 से 100 निकल जाएगा, 3 से काट देते हैं 1.1 और ये आपका 0.8, फिर इसको काट देते हैं, ये हो जाएगा 18 और ये हो जाएगा 19, ठीक है। अब 19 ऊपर जाएगा, मैं इसको थोड़ा आप सही से लिखता हूँ, तो ये आपका हो जाएगा 11 इंटू नाइनटीन और इधर नीचे आपका हो जाएगा कितना, कितना होगा 18 नीचे आ जाएगा, 8 इंटू एटीन, ठीक है। अब मुझे पता है 18 एट से कितना होता है 144, तो जिस ऑप्शन 144 होगा वो आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। वैसे नन ऑफ these भी है तो एक बार ऊपर भी चेक कर लेना। 19 इंटू इलेवन कितना होगा, 190 प्लस 19 जो कि 209 होता है, मतलब आंसर सही है आपका। क्लियर है, ये बात समझ में आ गई है दोस्तों। तो ये आपका पहला क्वेश्चन था, I hope आपने भी ऐसे किया होगा, वो भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो ये फर्स्ट और ये रहा सेकंड क्वेश्चन, ये बनाओ, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन हर बार आपका एज से एक क्वेश्चन जरूर आता है। तो आप इस क्वेश्चन को बनाओ, पॉज कर लो वीडियो को और फिर बनाओ, ठीक है। दिख रहा हो? चलो कैमरे में थोड़ा फ्लिकरिंग हो रही होगी तो देखना बताना आप जैसा भी होगा अभी, ठीक है। तो I hope आपने पॉज कर लिया होगा, नहीं किया मैं आपको समझाता हूँ। देखो आ, इस तरह क्वेश्चन आते हैं जहाँ पे आपको 10 साल पहले 20 साल पहले देता है, 5 साल 10 साल बाद कुछ देता है और बीच में कुछ डिफरेंस दे देगा या पूछ लेगा, एज गैप पूछ लेगा, एज का रेशियो पूछ लेगा, कुछ वैसा क्वेश्चन है, ठीक है। मैं बहुत सिंपल तरीका आपको बताता हूँ जिसमें आप एक लाइन में आंसर निकाल लोगे। आप एक बात बताओ, राम रहीम की एज का रेशियो 10 साल पहले का दिया है और 5 साल बाद का दिया है, ठीक है। अभी मान लेते हैं कि उनका जो प्रेजेंट एज का रेशियो हमको नहीं पता, मान लो यहाँ पे है कुछ है, ठीक है। अब 10 साल पहले अगर हम जाएं, ध्यान देखिएगा 10 साल पहले तो जो एज का रेशियो था वो कितना था आपका, वन इज टू थ्री था, ठीक है। अच्छा 5 साल इधर अगर आए हम, 5 साल बाद आए, ये प्रेजेंट वाला है, ये प्रेजेंट वाला है आपका। तो जो प्रेजेंट में एज है उनकी, एज का रेशियो है, उससे 10 साल पहले वन इज टू थ्री था और 5 साल बाद आपका जो अभी रेशियो है वो टू इज टू थ्री है। अब बच्चों आपको एक कॉन्सेप्ट यहाँ समझना बहुत जरूरी है। आप एक बात बताओ, जैसे मान लो कि मैं हूँ और एक मेरा फ्रेंड है, ठीक है, मेरी एज अभी 20 साल है और मेरे फ्रेंड की एज है मान लो 25 साल, ठीक है। तो हम लोग की जो एज का गैप है वो कितना है, 5 साल का, ठीक है। तो जो हमारी आयु है, आयु का जो अभी गैप है वो 5 साल का है।
20 साल बाद मेरी एज होगी 40 साल और उसकी एज हो जाएगी 45 ईयर्स, तब भी एज का गैप 5 साल ही रहेगा। तो ये आपको समझना बहुत ज़रूरी है कि दो पर्सन के बीच में जो आयु का गैप होता है वो हमेशा कांस्टेंट होता है, कभी चेंज नहीं होता। ये बात क्लियर हो गई। तो अगर कांस्टेंट होता है तो मुझे एक बात बताओ कि 10 साल पहले जो उनकी आयु का रेशियो होगा, उनके बीच में जो गैप है वही 5 साल बाद जो रेशियो है उसका गैप होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देखो गैप अगर ध्यान से तो 2 साल का है, तो यहाँ पे गैप कितना होना चाहिए, 2 होना चाहिए, बट एक का गैप है तो कोई बात नहीं, यहाँ पे हम 1 जो गैप है इसको 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इसको हम 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, इसको भी 2 से कर देंगे, तो गैप 2 का हो जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारा फोर इस टू सिक्स। ये बात समझ में आ रही है? अब मैं इसको इधर लिखता हूँ, ध्यान देखिएगा। तो मतलब वन इस टू थ्री था पहले और अभी ये जो हो चुका है वो कितना हो चुका है, फोर इस टू सिक्स। ठीक है, ध्यान देखिएगा। अब मेरी बात ध्यान सुनना, इनके जो रेशियो है, इनके बीच में जो यूनिट है वो कितने यूनिट का गैप है, 3 यूनिट का। और कितने साल का गैप है, 10 साल पहले 5 साल बाद, तो यहां से लेके यहां तक का 15 साल का गैप है। ये बात समझ में आ रही है? तो मैं क्या ये लिख सकता हूं क्या कि जो आपका 3 यूनिट है वो 15 साल के बराबर है। इसको उल्टा ही बोल सकते हैं कि जो आपका 15 साल है वो 3 यूनिट के बराबर है। तो जो आपका 5 साल होगा, तो जो आपका 5 साल होगा वो 1 यूनिट के बराबर होगा। आप ध्यान से देखो तो 5 साल पहले अगर यहां से किया जाए तो हमारी प्रेजेंट एज आ जाएगी। तो यहां से अगर मैं 5 साल पहले मतलब कि 1 यूनिट पीछे जाऊं तो मेरा आंसर आ जाएगा। तो 1 यूनिट पीछे मतलब ये 3 हो जाएगा और ये हो जाएगा हमारा 5। तो थ्री इस टू फाइव जो भी इसका आंसर होगा वो आपका आंसर हो जाएगा थ्री इस टू फाइव। यहाँ पे ऑप्शन नहीं है सॉरी, बट इसका आंसर हो जाएगा आपका थ्री इस टू फाइव। आप डायरेक्टली रेशियोज कर सकते हो। कई बार क्या होता है कि हमको कोई बोलता है कि हम इसकी वैल्यू निकालो फिर 5 साल जोड़ो, कुछ करना नहीं है, आप डायरेक्टली रेशियोज कर सकते हो। बहुत आसान क्वेश्चन है और वन लाइनर क्वेश्चन बनता है ये, और हर साल आता है एजेस क्वेश्चन। आप इस क्वेश्चन को लगाओ तब तक, आई होप आपने पॉज करके अब लगा लिया होगा। ठीक है, अब देखते हैं जरा कैसे कर सकते हैं इसको। देखिए आपके पास दो वेसल हैं, we one and we to, और उसमें मिक्सचर पड़ा हुआ है वाटर अल्कोहल का। जो वाटर इज टू अल्कोहल का रेशियो है वी वन में वो फाइव इज टू थ्री है और जो वी टू में है वो आपका टू इज टू थ्री है। दोनों वेसल को लिया गया और मिक्स कर दिया गया एट इज टू फाइव के रेशियो में, तो परसेंटेज ऑफ क्वांटिटी अल्कोहल की क्या होगी। देखिए इस क्वेश्चन को आपने एक तो मिक्सचर एलिगेशन पढ़ा होगा, ठीक है, मिक्सचर एलिगेशन से भी कर सकते हैं, बहुत बढ़िया तरीका है। और एक तरीका मैं आपको दो तरीके बताता हूँ, जो आपको सही लगे वो कर लेना, लेकिन बेस्ट वाला बताऊंगा, उनमें से बेस्ट कौन सा आपके एग्जामिनेशन के लिए रहेगा। ठीक है, देखो इसको थोड़ा पहले छोटा कर देते हैं, आई होप दिख रहा होगा आपको।
देखिए दो है ना हमारे पास, हम क्या लिखते हैं, पहले लिख लेते हैं वाटर और अल्कोहल का। ये रहा मेरा वाटर और ये रहा मेरा अल्कोहल। जो we one vessel है उसमें कितना रेशियो है, फाइव इज टू थ्री का। जो we to है उसमें कितना है आपका, टू इज टू थ्री का। ये बात क्लियर हो गई, यही है रेशियो आपका five is to three, two is to three. और इनको अब मिक्स करना है हमको इस वेसल को आ, आठ के और पाँच के रेशियो में, ठीक है। ये बात क्लियर है। देखिए ये पहले तरीके मैं आपको बता रहा हूँ रेशियो से। एक तरीका इसका बनता है कि आप इसको एलिगेशन से कर लो। पहले तरीके की बात करते हैं। देखिए यहाँ पे आपको ध्यान से देखो तो पाँच और तीन टोटल जो कंटेंट है we one में वो आठ यूनिट का है। We to में अगर बात करें तो दो और तीन पाँच यूनिट का है। अगर हमको we one और we to दोनों को मिक्स करना है तो हम क्या we one we to को पहले बराबर ना कर लें। जब हम बराबर कर लेंगे उसके बाद जो इसकी वैल्यू है आठ उतना गुना ये ले लेंगे, जो इसकी वैल्यू है पाँच उतना गुना ये ले लेंगे। आपको फ्रैक्शन में नहीं फंसना पड़ेगा, आप डायरेक्टली वैल्यू निकाल लोगे। मतलब इसका मतलब क्या है समझाता हूं कि जैसे मान लो ये आपका, सॉरी, कि आप क्या करो पहले इनके रेशियोज को इक्वल कर लो। रेशियोज को कैसे इक्वल करेंगे, इनका सम देखिए कितना है, पाँच और तीन आठ का, और इनका सम जो है वो दो और तीन पाँच का है। तो अपन क्या करेंगे, इसमें पाँच से गुणा कर देंगे और इसमें क्या अपन क्या करेंगे, आठ से गुणा कर देंगे। ये बात समझ में आ गई। फिर मुझे ध्यान, अब देखो ये वेसल बराबर कर दिया हमने भी, ठीक है, अभी वेसल बराबर कर दिया। अब ध्यान से देखो, अभी वेसल, अभी वेसल बराबर कर दिया, फोर्टी यूनिट्स, फोर्टी यूनिट दोनों का हो गया वैल्यू। अभी क्या करना है, इसका हमको आठ पार्ट लेना है और इसका हमको ना पांच पार्ट लेना है, ठीक है, और इसी में अपन को निकाल लेना है अल्कोहल का फाइनल मिक्सचर। अब इसको मैं अगर लिखने जाऊं, आप ध्यान से देखो तो we one क्या लिखा है, देखो जरा इसको मैं ऐसे, ये क्या है वैल्यू फोर्टी है आपकी, ये वैल्यू आप ध्यान से देखो फोर्टी है। तो जब क्वेश्चन एग्जामिनर जब क्वेश्चन सेट करता है ना तो वो कई बार आपकी वैल्यूज खुद ही बना के दे देता है, ठीक है, <laughs> तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो फोर्टी फोर्टी उसने खुद बना के दे रखा है, तो यहाँ पे आपका five is to three into forty, two is to three into forty है, ठीक है। फिर आपसे पूछा गया है कि अल्कोहल बताना है आपको, मतलब ये वाली वैल्यू आपको बतानी है अल्कोहल वाली, किसमें, फाइनल मिक्सचर में। इसको मैं थोड़ा और क्लियरली लिख लूँगा, आपको समझ में आ जाए। तो five is to three into forty ये है आपका, और ये है आपका two is to three into forty. अब हमसे पूछा क्या है अल्कोहल, मतलब ये वाला। तो ध्यान से देखो, इसको मैं अगर यहाँ पे लिखूं कि जो अल्कोहल है पूरे मिक्सचर में वो कितना होगा, थ्री इंटू फोर्टी और sorry three plus three six into forty और जो पूरा मिक्सचर है आप ध्यान से देखो तो पाँच तीन आठ इंटू फोर्टी और तीन दो पाँच, आठ पाँच कितना होता है तेरह, तेरह इंटू फोर्टी, तो ये हो जाएगा आपका मिक्सचर में अल्कोहल। ठीक है, आप बोल रहे हो भैया फोर्टी फोर्टी आप सिंप्लीफाई क्यों नहीं कर रहे हो? मैंने इसे सिंप्लीफाई नहीं किया क्योंकि मुझे पता है कि ये फोर्टी है, ये फोर्टी है, तो फोर्टी आपका फाइनली वहाँ पे जाकर कट जाना है, तो आपको सिंप्लीफाई करने की जरूरत नहीं है यहाँ पे, इसको सॉल्व मत करना। ठीक है, आप सिर्फ फोर्टी लिखे रहो और सिक्स बाई थर्टीन आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब सिक्स, अच्छा रेशियो में तो पूछा है परसेंटेज, तो परसेंटेज निकालना है। अब इसको ऐसे कर लो, डायरेक्टली कर लो, छः सौ कर लो इसको, तेरह चौके बावन आपका हो जाएगा और अस्सी बचेगा, तेरह छः अठहत्तर, तो चार और छः ये वाला आपका आंसर हो जाएगा forty six point one five percentage. Clear है? ठीक है, तो इस तरह क्वेश्चन एक आता है। एक क्वेश्चन जैसे मैंने इसको बताया कि इसको आप और कैसे कर सकते हो, मैं इसके आपको नेक्स्ट स्लाइड में दिखाता हूँ। मतलब दो वेसल हैं, उनके हमको रेशियो पता है कितने कितने में हैं, तो हम उनको मिक्स करेंगे तो हमारा मिक्सचर का रेशियो नहीं आ जाएगा अगर हमको ये पता है कि उनको किस किस रेशियो में बांटा गया। बात समझ में आ गई है? आप किसी एक कंपोनेंट को ले लो, एक कंपोनेंट लेना है बस, यहाँ पे क्या होगा रेशियो ज़्यादा इन्वॉल्व होंगे, इसलिए ये मेथड थोड़ा सा लेंथी पड़ेगा आपके पिछले वाले से। जैसे मान लो कि यहाँ पे हमने क्या लिया कि यहाँ पे क्या है, वी वन में कितना है फाइव इस टू, एक मिनट रुको, वी वन में कितना है फाइव इस टू थ्री है। अबे क्या हो रहा है ये, ठीक है, तो वी वन में कितना है फाइव इस टू थ्री है ये, ठीक है। तो यहाँ पे अपन लेते हैं वी वन और फाइव इस टू थ्री है ना, तो हम ले लेते हैं, जैसे मान लो अपन ले लेते हैं, पहला क्या है वाटर और तीसरा है, ठीक है, तो मान लो वाटर को लेते हैं तो वाटर कितना होगा five is to eight, V one में five is to eight water है, ध्यान सुनिएगा। अच्छा एक काम करते हैं, अल्कोहल, जब अल्कोहल पूछा है अल्कोहल ले लेते हैं डायरेक्टली, तो अल्कोहल का रेशियो क्या मिलेगा आपको पहले में थ्री बाई एट का। ओके, जो we to है, we to में अल्कोहल कितना है, we to में आपका अल्कोहल है थ्री बाई फाइव, जो we to है, वी टू में आपका अल्कोहल है थ्री बाई फाइव। अच्छा मिक्सचर में हमसे पूछा है, मिक्सचर का हमको नहीं पता, ठीक है, लेकिन हमको ये पता है कि वी वन को आपने कितने में लिया है, तो जो वी वन है, वी वन को अपन ने लिया है आठ यूनिट और जो वी टू है उसका अपन ने लिया है पाँच यूनिट, ठीक है, समझ में आ रही बात। हमको पता है इसका इसका डिफरेंस ये आता है, इसका इसका डिफरेंस ये आता है, उस रेशियो में आता है। लेकिन एक बात आपको यहाँ पता करनी पड़ेगी कि कौन सी वैल्यू इनमें से बड़ी है और कौन सी छोटी है एक्स से, क्योंकि वैसे ही माइनस कर पाएंगे। तो हमको पता है यार थ्री बाई एट है और ये थ्री बाई फाइव है। थ्री बाई फाइव आपका कितना सिक्सटी परसेंट होता है, ये आपका सैंतीस परसेंट होता है। ऑब्वियसली इसका डिनोमिनेटर बढ़ा दिए वैल्यू छोटी हो जाएगी, मतलब एक्स बड़ा है इससे और एक्स छोटा है इससे। जब एक्स इससे बड़ा है तो हम लिखेंगे डायरेक्टली, ध्यान से देखिएगा, x minus three by eight upon, ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे three by five minus x equals to, ठीक है, इसके सामने आएगा अपन का फाइव, फाइव और इसके सामने अपन का आएगा एट, ठीक है, क्लियर है। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, आपको पता है। अच्छा देखो यहाँ पे बना के दिया हुआ, अच्छी बात है, एट से एट कट जाएगा तो आपका आ जाएगा एट एक्स माइनस थ्री, यहाँ पे लिखता हूँ eight x minus three equals to ये आ जाएगा आपका फाइव थ्री फिफ्टीन और माइनस फाइव एक्स, ठीक है। उसको उधर ले जाओ, इसको उधर ले जाओ, तो ये हो जाएगा आपका थर्टीन एक्स, नहीं थ्री आएगा, सॉरी थ्री आएगा यहाँ पे, ठीक है, ये थ्री हो जाएगा आपका, ये थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो थर्टीन एक्स और इधर हो जाएगा सिक्स, तब भी आपकी एक्स की वैल्यू आ जाएगी सिक्स बाई थर्टी, ठीक है। तो सिक्स बाई थर्टीन से आप फिर परसेंटेज निकाल लोगे फोर्टी सिक्स पॉइंट वन फाइव, ठीक है। तो आप चाहे एलिगेशन से कर लो, चाहे आप रेशियो से कर लो, कैसे भी कर लो, बात एक ही है, ठीक है, क्लियर है। चलो इस क्वेश्चन को लगाने से पहले थोड़ा सा एक यहाँ चेंज चेंज है, एक लाइन मिस हो गई थी। इसमें बेसिकली दिया हुआ है कि दो पॉइंट हैं ए और बी, उनके बीच की दूरी दी हुई है डी किलोमीटर, ठीक है। अब डिस्टेंस जो दिया हुआ है जब वो ट्रेवल कर रहा है अलोंग द स्ट्रीम, ठीक है, तो वो दिया हुआ है थ्री टाइम्स द डिस्टेंस जो ये डी है, और जब वो अगेंस्ट में ट्रेवल कर रहा है तो वो दिया हुआ है दो गुना है उस टोटल डिस्टेंस डी के। फिर कह रहा है कि if the time taken to cover the distance along the stream, वो दी हुई है डिस्टेंस, टाइम दिया हुआ है, कितना है वो टाइम, टेन परसेंट लेस है than the time taken as against the stream, ठीक है। फिर स्पीड की बात की है कुछ, if a person covers the distance of 21 kilometre in एक घंटा 24 मिनट की दूरी तय करने में लगाते हैं, ठीक है, तो धारा की हमको दर ज्ञात करनी है, बेसिकली जो स्पीड हमको है निकालनी है स्ट्रीम की। देखिए इस टाइम स्पीड डिस्टेंस में यही दो तीन तरीके के क्वेश्चन बनते हैं। एक आपका बोट स्ट्रीम बनता है जिसमें आप हमेशा याद रखिएगा वी बोट की स्पीड, यू को याद रखिएगा आ, क्या बोलते हैं आपका स्ट्रीम की स्पीड, डी याद रखिएगा डाउन स्ट्रीम, यू याद रखिएगा upstream, V plus U, V minus U, दोनों को एकदम दिमाग पे रखे रहिएगा, ठीक है। फिर आपका एक रेलवे वाला बनता है, वो क्वेश्चन भी आगे आएगा। तो दो तीन टाइप के बनते हैं, वो दोनों हमने लिए हैं। आप पॉज करके पहले लगा लो, अब आई होप आपने पॉज करके लगा लिया होगा। अब क्वेश्चन को देखते हैं, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन है। अब देखिए कैसे करेंगे इसको। अपन को दिया हुआ है डिस्टेंस दिया हुआ है ना, ठीक है, डी किलोमीटर। तो हम दो पॉइंट ले लेते हैं, जैसे मान लीजिए ये ए है और ये आपका बी है, ठीक है, इसके बीच में डिस्टेंस दी हुई है डी। हमको दो इक्वेशन दी हुई थी कि ट्रेवल्ड अलोंग द स्ट्रीम, ठीक है, जब वो अलोंग जाएंगे तो अलोंग का मतलब साथ में जाएंगे, ऐड होगी स्पीड, तो v प्लस यू कुछ टाइम लगेगा, और वो दिया हुआ है तीन गुना इस डिस्टेंस के, दिया है ना कुल कुल दूरी का तीन गुना, ये वाली दूरी का। फिर जब उसके अगेंस्ट जा रहे हैं तो v माइनस यू अगेंस्ट जाएंगे, तो रिवर के आप अगेंस्ट जाओगे आपकी स्पीड घटेगी, और यहाँ पे जो t लगा है उसका ये d, ठीक है। अच्छा, फिर पर्सन की स्पीड भी दी हुई है हमको कि अगर वो पर्सन इतना किलोमीटर ट्रेवल करता है इतने मिनट में अलोंग द स्ट्रीम। अब ये बात समझने वाली है, अलोंग द स्ट्रीम मतलब ये वाली जो स्पीड है वो आपको गिवन है, ठीक है, v प्लस यू आपको गिवन है। तो अपन v प्लस यू कैसे निकाल लेंगे, ये गिवन है ट्वेंटी वन किलोमीटर अपॉन एक घंटा चौबीस मिनट को घंटे में कर लेते हैं जिससे किलोमीटर पर आवर में आ जाए, तो वन, अब ट्वेंटी फोर बाई सिक्सटी लिखता हूँ मैं डायरेक्ट यहाँ पे, ध्यान देखिएगा, ये बारह दो नहीं कटेगा, ये बारह पंचे कटेगा, ठीक है, पाँच एकम पाँच दो सात बाई पाँच आएगा, सात तीन बार काट देगा, पाँच ऊपर चला जाएगा तो पंद्रह की स्पीड आ जाएगी। तो जो अलोंग द स्ट्रीम की स्पीड है डाउन स्ट्रीम की, वो हमको मिल गई पंद्रह किलोमीटर पर आवर। अच्छा, ये दोनों टाइम अलग अलग है, ठीक है, ये लिख लीजिए चाहे अलग अलग है, ठीक। अब हमको ये दिया है कि जो डाउन स्ट्रीम का जो टाइम है ना वो टेन परसेंट क्या है, लेस है, ये लिखा हुआ है ना, ठीक है। तो अपन क्या करेंगे, टाइम लिख सकते हैं। टाइम क्या होगा, देखिए यहीं से निकाल लीजिए, three D upon V plus U. तो जो three D upon V plus U है उसका, और जो अप स्ट्रीम का टाइम है वो कितना है, two D upon V minus U, ठीक है। So two D upon V minus U, इसकी देखिए क्या दिया हुआ है कि टेन परसेंट लेस है, मतलब अगर ये मैं टेन ले लूँ तो इसमें टेन परसेंट लेस हमारा ये नाइन हो जाएगा। बेसिकली ये दिया हुआ है आपको, ये सॉल्व करेंगे हमको हमारा रेट ऑफ करंट यू मिल जाएगा। कैसे मिलेगा देखते हैं जल्दी से। डी से डी कट जाएगा, v प्लस यू की वैल्यू दी हुई है हमको पंद्रह, ठीक है, ध्यान सुनिएगा, तीन से तीन कट जाएगा, ठीक है। चलिए बाकी ऊपर नीचे करते हैं, और ये पंद्रह दे दिया था, v माइनस यू को ऊपर ले जाते हैं, तो v माइनस यू अपॉन, ठीक है, नीचे आ जाएगा आपका पंद्रह, और दस इधर है ही, तीन उधर है, तो तीन अपॉन दस, इसको दो पाँच, ठीक है, सही कर रहे हैं। अच्छा ये दो, ये दो भी है, ठीक है, तो ये दो, ये दो जो है इस दो को काट देगा, ठीक है, कुछ गलत कर रहे हैं क्या, v प्लस यू पंद्रह आ गया था, ठीक है, तो v प्लस यू पंद्रह आ गया, ठीक है, तो यहाँ थ्री आएगा, सॉरी थ्री आएगा, ठीक है, थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो इससे हमको यहाँ से क्या मिल जाएगा, v माइनस यू, यहाँ से हमको मिल जाएगा v माइनस यू की वैल्यू थ्री नाइन आ जाएगी, ठीक है। अब आपको पता है, ध्यान सुनिए, आपके पास v प्लस यू पंद्रह है, v माइनस यू नाइन है, तो क्या करेंगे, दोनों घटा देंगे, तो पंद्रह रहा आपकी स्क्रीन पर, जल्दी से बनाइए। और ये क्वेश्चन मैंने ले लिया प्रोबेबिलिटी का, क्योंकि प्रोबेबिलिटी का एक क्वेश्चन तो आपका हर साल आ ही जाता है, तो ये क्वेश्चन आप बना लो, ठीक है।
चलो I hope आपने पॉज करके बना लिया होगा। अब ध्यान सुनिए जो मैं बताना चाह रहा हूँ। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि प्रोबेबिलिटी का एक क्वेश्चन आना आता है और मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ क्वेश्चन के थ्रू कि प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन ईजी आते हैं, ठीक है। उनको स्किप करने की कोशिश मत किया करिए। प्रोबेबिलिटी का छोटा सा कॉन्सेप्ट है, आप एक लेक्चर पढ़ोगे आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। इस क्वेश्चन को ध्यान देखिए, टोटल सत्ताईस कार्ड है जिसपे नंबर लिखा हुआ है एक से सत्ताईस तक, ठीक है, ओके। अब हमने क्या किया, दो कार्ड्स को पिक किया एट रैंडम वन बाई वन। यहाँ पे देखिए ये इंपॉर्टेंट होगा वन बाई वन, ठीक है, यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट होगा वन बाई वन, ठीक है। मतलब ऐसा पहले एक कार्ड निकाल लिया, अब 26 कार्ड बचे हैं उसमें से एक निकाल रहे हैं, ये बात इंपॉर्टेंट है। What is the probability that sum of these numbers on these two cards is odd? दो नंबर का सम ऑड कब होता है बताइए? जब एक इवन हो एक ऑड हो, दोनों इवन में इवन आता है, दोनों ऑड में ऑड आता है, ठीक है। तो एक नंबर इवन आना चाहिए, एक नंबर ऑड आना चाहिए। अब मेरी बात ध्यान सुनिए, जरा इसको छोटा करते हैं कि एक बात बताइए कि एक से सत्ताईस तक हमने संख्या लिख ली, ठीक है। एक से सत्ताईस तक की संख्या में कितने आपके सम होंगे, कितने विषम होंगे, आप ये बताइए पहले। मेरी बात ध्यान सुनिएगा, एक से सत्ताईस तक की संख्या में टोटल आपके चौदह नंबर ऑड होंगे, फोर्टीन ऑड होंगे, ठीक है, और आपके थर्टीन इवन होंगे। अब देखिए दो पॉसिबिलिटी बनती है, मैं पहला कार्ड निकालूं वो ऑड निकल जाए और दूसरा जो कार्ड निकालूं वो आपका जो भी इसमें बचेगा वो उससे इवन निकल जाए, ठीक है। एक पॉसिबिलिटी ये हो गई। दूसरी पॉसिबिलिटी ये हो गई कि मैं पहला निकालूं वो इवन आ जाए, दूसरा निकालूं वो ऑड आ जाए। ये पॉसिबिलिटी होगी इवन ऑड की। दोनों इवन दोनों ऑड तो हो नहीं सकते हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, दोनों पॉसिबिलिटी को बना लेंगे। पहली पॉसिबिलिटी की मान लीजिए मैंने पहला कार्ड निकाला और वो आया आपका ऑड नंबर, ठीक है, फोर्टीन अपॉन ट्वेंटी सेवन। अब दूसरा कार्ड जब आप निकालने जाओगे तो अब क्या है कि सत्ताईस के बजाय आपके पास छब्बीस कार्ड ही हैं और उसमें से आपको लाना है इवन, तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, टोटल तेरह इवन है, सो थर्टीन अपॉन ट्वेंटी सिक्स। या फिर आपको पता होगा जब प्रोबेबिलिटी में दो कंडीशन साथ में होती है तो मल्टीप्लिकेशन करते हैं, और जब पॉसिबिलिटी होती है ये या फिर ये और होता है, इसको बोलते हैं और, और इसको बोलते हैं आपका एंड, ठीक है। जब और होगा या फिर जब पहला नंबर निकालो वो ऑड आए तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, सॉरी जब पहला नंबर निकालो वो इवन आए तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, थर्टीन अपॉन ट्वेंटी सेवन, ठीक है, ध्यान देखिएगा। और जो नेक्स्ट नंबर आप निकाल रहे हो वो आपका ऑड आए, तो ऑड टोटल चौदह है, ठीक है, और टोटल बच्चे कितने हैं, छब्बीस। एक मिनट क्या हो रहा है, अच्छा ठीक है, छब्बीस। तो ये हो गया हमारा फाइनल सॉल्यूशन। अब इसको अपन सॉल्व कर लेंगे। सॉल्व करना इजी है, ये टू टाइम्स कट जाएगा और ये यहाँ भी टू टाइम्स कट जाएगा, ठीक है। तो देखिए चौदह बाई सत्ताईस का हाफ, चौदह बाई सत्ताईस का हाफ, मतलब किसी नंबर को आप दो बार हाफ कर दो वो नंबर खुद आ जाता है, तो आंसर आपका हो जाएगा फोर्टीन बाई ट्वेंटी सेवन। समझ में आ गया? जो प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन होते हैं वो आसान होते हैं, यही मैं दर्शाना चाह रहा था। करा करिए इनको, बिल्कुल स्किप नहीं करने का। अगला क्वेश्चन लेते हैं। ये क्वेश्चन आपका एस आई सी आई का है। आपको पता है हर साल एक क्वेश्चन एस आई सी आई जरूर आता है, जरूर आता है। अगर दस क्वेश्चन आए तो एक क्वेश्चन आएगा ही उसमें। ये क्वेश्चन मैंने लिया है और इस क्वेश्चन थ्रू मैं से मुझे आपको एक मैसेज भी देना था, पहले आप पॉज करके लगा लो। अब आई होप आपने पॉज करके लगा लिया होगा, ठीक है। देखिए इस क्वेश्चन में एक बात ध्यान रखना, a certain sum of money at certain rate of interest. जब कभी भी आपको क्वेश्चन में चाहे सिंपल इंटरेस्ट हो चाहे आपका कंपाउंड इंटरेस्ट हो और कुछ भी ना लिखा हो कि वो सिंपल है या कंपाउंड है, तो हम मान के चलते हैं कि वो सिंपल इंटरेस्ट ही है। बहुत सिंपल सी चीज़ है, तो वो सिंपल इंटरेस्ट ही होगा, ठीक है। ये बात ध्यान रखिएगा कि जब तक आपके क्वेश्चन में मेंशन नहीं है कि वो साधारण ब्याज है या फिर चक्रवृद्धि ब्याज है, तब तक उसको हम साधारण ब्याज मान के चलेंगे, ठीक है। अब देखिए एक सर्टेन सम ऑफ मनी है जो कि किसी रेट ऑफ इंटरेस्ट से इतना बन जाता है दो साल बाद, ओके। फिर सेम रेट पे दो ढाई साल बाद वो इतना बन जाता है, तो रेट परसेंट निकालना है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में मैं आपको दो लाइन सिखाऊंगा। पहला तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है, कि कुछ भी ना लिखा हो तो वो एस आई है, ये बात आपको समझ में आ गई। दूसरा है, आप एक कॉन्सेप्ट आपको और समझाता हूं। देखिए दो साल बाद जो ये वैल्यू ये बन जा रही है, मतलब ये अमाउंट है, ठीक है। तो ढाई साल का अमाउंट और दो साल का अमाउंट, अगर इसका हम डिफरेंस लें, देखिए इसका और इसका डिफरेंस कितना आएगा बताइए जरा, पैंतीस सौ और ये आपका हो जाएगा एक सौ पाँच, एक सौ पाँच रुपये आएगा। दो साल के अमाउंट का डिफरेंस आपको पता है यहाँ पे क्या आएगा, पीपी तो कट जाएगा, ये वैल्यू मुझे डायरेक्ट मिलेगी zero point five times R percent of P, ठीक है। ये जो वैल्यू आई है आधा परसेंट आई है आर परसेंट का पी का, ठीक है। अब एक बात और सुनिए, अगर मैं इसका आर परसेंट ऑफ पी यहां से निकाल लूं डायरेक्ट, आप बोलो भैया क्यों आर परसेंट ऑफ पी निकाल रहे हो, बताता हूं, इसका डबल कर देना टू वन जीरो। आपको पता है आर परसेंट ऑफ पी क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है ये। आर परसेंट ऑफ पी होता है आपका सिंपल इंटरेस्ट एक साल का। किसी भी वैल्यू का, किसी भी प्रिंसिपल का अगर मैं आर परसेंट कर दूं तो उसका एक साल का सिंपल इंटरेस्ट आ जाता है, और उसी की मुझे यहाँ पे जरूरत पड़ेगी यहाँ पे, क्योंकि देखिए हमको निकालना है रेट, रेट कब आएगा जब हमको पी मिलेगा। पी कैसे मिलेगा, पहले वाले क्वेश्चन आप देखिए ध्यान से, चौंतीस सौ बीस रुपये आपको दिया है अमाउंट, ठीक है। तो चौंतीस सौ बीस रुपये किसके इक्वल होगा, प्रिंसिपल के चौंतीस सौ बीस रुपये किसके इक्वल होगा? प्रिंसिपल के प्लस दो साल के एसआई के, यही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, प्रिंसिपल तो हमको चाहिए और दो साल का एसआई क्या होगा, ये देखिए एक साल का एसआई हमारा दो सौ दस रुपये है, ठीक है। तो two into two one zero, ठीक है। आप डायरेक्टली इसको देख लो कितना आ रहा है ये, चार सौ बीस इधर जाएगा माइनस हो जाएगा, तो हमको पी की वैल्यू मिल जाएगी, पी की वैल्यू अपनी मिल जाएगी थ्री थाउजेंड रुपीज़। लेकिन हमारा फाइनल आंसर नहीं आया अभी, थ्री थाउजेंड हमको मिल गया और ये हमारा क्या है, प्रिंसिपल है, मूलधन है। अब अगर तीन हज़ार रुपये हमारा मूलधन है, आपको भी समझ में आता है कि कितने परसेंट इसका मैं निकालूं कि दो सौ दस रुपये है, सात परसेंट, ठीक है। सब डायरेक्टली करना चाहिए, बस आपको यहाँ पे ये लिखना था जिसका डिफरेंस निकालना था, इससे आपको ये मिल जाता हाफ हाफ परसेंट, जिससे आपको एक साल का साधारण ब्याज मिल जाता। और ये चलो, ये तो अभी क्वेश्चन जब मैं इसका आपका फाउंडेशन क्लास कराऊंगा तो मैं आपको दिखाऊंगा कि सारे क्वेश्चन कैसे हम इससे कर लेते हैं परसेंटेज से निकाल के। सिंपल इंटरेस्ट जब भी आएगा हमेशा परसेंट ऑफ पी में डील करेंगे हमेशा, इसलिए मैं आपको ये सिखा रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हो, सब क्वेश्चन आए हुए हैं। मैंने यहाँ पे ईयर लिखना भूल गया हूँ मैं, लेकिन सब किसी न किसी आपके साल में आए हुए हैं, ठीक है। चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन मैंने लिया है टाइम एंड वर्क पे। आपको पता है टाइम एंड वर्क में दो ही तरह क्वेश्चन आते हैं। अच्छा, टाइम एंड वर्क की एक खास बात और है, पता है क्या? टाइम एंड वर्क में ना कभी आपको बहुत टफ क्वेश्चन नहीं मिलेंगे। टाइम एंड वर्क में हमेशा आप देखोगे क्वेश्चन ईजी आते हैं। ईजी का मतलब जैसे मान लो कि जब मिक्सचर एलिगेशन हो गया, सी I S I में हो गया, कि कई बार आप क्वेश्चन में फंस सकते हो, कैलकुलेशन डिफरेंट सी आ गई, बहुत अजीब सी आ गई। लेकिन इसमें एक जो बेसिक कॉन्सेप्ट होता है एफिशिएंसी का, नंबर ऑफ डेज का, वर्क निकालने का, अगर वो आपने पढ़ रखा है तो कभी भी इसके क्वेश्चन फंसोगे नहीं। और इसमें दो तरह के बनते हैं, एक तो ये बनता है, एक पाइप का बनता है। तो मैंने ये भी लिया है और एक क्वेश्चन अभी काफ़ी अच्छा है क्वेश्चन पाइप का भी लिया है मैंने, ठीक है। चलिए ये बनाइए, आप इसको बनाओ पॉज करके, और I hope आपने अब बना लिया होगा। मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पे जो बी की एफिशिएंसी है वो ए से ज़्यादा है बीस परसेंट, ठीक है। फिर बी कोई काम स्टार्ट करता है, उसको एक्स दिन तक करता है, फिर बी को जो है ए रिप्लेस कर देता है, फिर ए जो है रिमेनिंग वर्क को एक्स प्लस एट डेज में कर लेता है। तो उन दोनों के वर्क का रेशियो दिया हुआ है, पूछ रहे हैं कि दोनों साथ में काम करेंगे तो कितना टाइम लगेगा, ठीक है। चलिए पहले एफिशिएंसी स्टार्ट करते हैं, छोटा कर देता हूं मैं इसको। बी की एफिशिएंसी बीस परसेंट ज़्यादा है, तो मैं क्या इनके रेशियो को ऐसे लिख सकता हूँ क्या, ये ए है और ये बी है, तो बी की एफिशिएंसी बीस परसेंट ज़्यादा है, मतलब अगर मैं इसको पाँच ले लूँ तो बी की एफिशिएंसी आएगी छः, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद ये बोल रहे हैं कि बी ने काम स्टार्ट किया, चलिए अब क्या हुआ कि एक्स दिन तक काम चला और बी ने किया, उसके बाद आपका एक्स प्लस एट डेज काम रिमेनिंग जो था वो अकेले ए ने किया, ठीक है। ए ने इतना दिन काम किया, बी ने इतना दिन काम किया, ये इन लोग के एफिशिएंसी का रेशियो है, ठीक है। फिर उनके वर्क का रेशियो दिया हुआ है। अब इनका वर्क कैसे निकालोगे, बहुत सिंपल है, आप इनके जितने दिन काम किया दिन को एफिशिएंसी से मल्टीप्लाई कर दो। भाई एफिशिएंसी क्या होती है कि एक दिन में कितना काम कर सकते हैं, ये पाँच यूनिट, कितने दिन तक काम किया, एक्स प्लस एट, ठीक है। तो ए का वर्क जो होगा वो कितना होगा, पाँच की एफिशिएंसी से एक्स प्लस एट डेज काम किया। सिमिलरली बी की बात करूं तो बी छः की एफिशिएंसी से एक्स डेज काम कर रहा है, सिक्स एक्स, और ये वैल्यू कितनी आएगी हमारे पास, थ्री बाई टू। सही कर रहे हैं, ठीक है। अब इसको आप एक काम करो, इसको टू से काट दो थ्री टाइम्स, इसको इधर ले जाओ, ये हो जाएगा नाइन एक्स और इधर ये खुल जाएगा फाइव एक्स, तो five x plus forty equals to nine x. इससे आपको ये मिल जाएगा जो एक्स की वैल्यू है वो टेन है। इसका मतलब ये है कि जो अपना बी है उसने दस दिन काम किया था और जो ए है उसने अट्ठारह दिन काम किया था। ये बात ध्यान रखेंगे। कई बार कई बार कई लोग कई, कई लोग क्या होते हैं, जब एग्जामिनेशन में बहुत आप हड़बड़ी में रहते हो ना, बहुत जल्दीबाजी में आप क्या करते हो पता है, दस आया अठारह आया, वही अपना दस अठारह लगा के यहाँ से निकाल के आप निकालने लगते हो। ऐसी गलती नहीं करने का। देखिए दस अठारह क्या है, ऐसी गलती कुछ लोग करते हैं इसलिए बता रहा हूँ मैं। दस आपका बी का कुछ दिन जो उसने काम किया है वो है, ए जो उसने कुछ दिन काम किया है अठारह दिन, सिर्फ उतने ही का काम है, पूरे काम का नहीं अठारह दिन, ठीक है। तो अब मुझे टोटल वर्क निकालना पड़ेगा, तो अभी लिखेंगे यहाँ पे हम लोग क्या, टोटल वर्क। अब देखिए वही पाँच की एफिशिएंसी से अठारह, तो अठारह पंचे नब्बे प्लस छः की एफिशिएंसी से दस दिन काम किया साठ, तो टोटल अपने पास वर्क कितना आ गया वन फिफ्टी वर्क, ठीक है। अब पूछा क्या है कि कितने दिन लगेंगे, भाई कितनी एफिशिएंसी है ग्यारह, दोनों मिलके करेंगे तो पर डे ग्यारह यूनिट काम होगा ना, तो पर डे ग्यारह यूनिट काम हो रहा है। टोटल वर्क अगर एक डेढ़ सौ है तो जो उनको डेज आएंगे वो कितने आएंगे, डेढ़ सौ बाई ग्यारह। अब इसको सॉल्व कर लो, ग्यारह से मैक्सिमम कितना जाएगा, ग्यारह गुने बारह कितना होता है एक सौ बत्तीस, तेरह टाइम जाएगा वन फोर्टी थ्री, तो वन फोर्टी थ्री मतलब इलेवन आएगा, सात बज जाएगा, ये वाला आपका आंसर हो जाएगा सी वाला, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरह क्वेश्चन आते हैं, बहुत आते हैं, और ये लगभग हर साल आप देखो टाइम एंड वर्क का एक क्वेश्चन जरूर आता है। ये रेशियो एवरेज सब मिला के है, क्योंकि देखो दस क्वेश्चन उनको देने होते हैं, ठीक है। तो दस में से क्या होता है कि जब उनको ऑब्वियसली कुछ चैप्टर तो छोड़ने ही पड़ेंगे ना, तो रेशियो एवरेज वेटेड एवरेज सब मिला देते हैं वो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, इसमें मिक्स कॉन्सेप्ट है एवरेज का और पूरा, तो इसको ट्राई करो आप, ठीक है, पॉज करके। आई होप आपने पॉज करके ट्राई कर लिया होगा। अब मैं बताने जा रहा हूँ, ध्यान से देखो। देखो एक क्लास में ना आपको number of boys number of girls का रेशियो दिया हुआ है चार इस टू पाँच। फिर कह रहा है कि मैथमेटिक्स का पहले लिख लेते हैं इसको, चलो लिखते लिखते रहते हैं जल्दी जल्दी।
देखो बॉयज़ से गर्ल का रेशियो ना, ये रहे बॉयज़, ये रही गर्ल्स, ठीक है। इनके जो नंबर हैं वो कितने हैं भाई, फोर इज टू फाइव। फिर क्या बोल रहा है, ध्यान सुनना कि जो मैथमेटिक्स में एवरेज स्कोर सारे बॉयज़ का और गर्ल्स का वो दिया हुआ है, ठीक है। इनका एवरेज स्कोर दिया हुआ है सेवेंटी, लिख लेते हैं। फिर कह रहा है कि जो एवरेज स्कोर गर्ल्स का है वो थर्टी परसेंट ज़्यादा है, मैथमेटिक्स में थर्टी परसेंट ज़्यादा गर्ल्स का, ओके, हो सकता है बॉयज़ बहुत वेले हो गए हैं, पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, पॉसिबिलिटी है पूरी <laughs> ठीक है। सो गर्ल्स का जो एवरेज स्कोर है वो थर्टी परसेंट ज़्यादा, मतलब यहाँ भी हमको रेशियो गिवन है, आप ध्यान से देखो रेशियो गिवन है। तो अगर मैं एवरेज स्कोर लिखना चाहूँ, ध्यान से देखिएगा, तो गर्ल्स का थर्टी परसेंट ज़्यादा है, मतलब बॉयज़ का अगर टेन है तो इनका कितना है थर्टीन, यही है एवरेज को मैंने लिख दिया रेशियो में टेन और इसका थर्टी परसेंट ज़्यादा ये हो गया थर्टीन, ठीक है। और ये दिया था तो पूछा बॉयज़ का एवरेज स्कोर ये वाला निकालना है। अब देखिए ये वैल्यू ना रेशियो में है, ये हमको एग्जैक्ट वैल्यू दी हुई है, तो इस रेशियो से अपन वेटेड एवरेज निकाल सकते हैं क्या? आपने वेटेड एवरेज कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा एवरेज में, तो आप एक ध्यान दो कि मैं अगर इसको इससे मल्टीप्लाई कर दूं कि सारे बॉयज़ का कितना है फोर इंटू टेन फोर्टी, सारी गर्ल्स का जो नंबर है वो कितना है तेरह इंटू पाँच पैंसठ, और ये डिवाइड हो टोटल कितने में चार प्लस पाँच नौ बच्चों में, ठीक है। अब ध्यान से अगर देखो ना आप, तो ये जो कितना आ रहा है एक सौ पाँच बाई नौ ना, ये जो एक सौ पाँच बाई नौ है इसी की वैल्यू आपको सेवेंटी दी हुई है, ठीक है, इसी की वैल्यू आपको सेवेंटी दी हुई है। इसको सॉल्व कर सकते हैं, पैंतीस तीन बार चला जाएगा, पैंतीस से दो बार चला जाएगा, एक बार चला जाएगा, तीन बार चला जाएगा, ठीक है। तो जो मुझे वन की वैल्यू मिलेगी वो कितनी मिलेगी सिक्स, मतलब एक यूनिट जो है, ध्यान सुनना कि जो एक यूनिट है वो सिक्स नंबर मतलब छः स्कोर के बराबर है, छः स्कोर के बराबर है, ठीक है, ध्यान सुनना। तो ये मेरे रेशियो थे। अब मुझे पूछा क्या था एवरेज स्कोर ऑफ बॉयज, तो बॉयज का एवरेज स्कोर कितना था टेन यूनिट, तो अगर एक यूनिट सिक्स के बराबर है तो टेन यूनिट कितने बराबर होगा सिक्सटी। कौन सा ऑप्शन है ये वाला, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन ऐसा है कि ये सीजीएल में भी आया है और ये SBI PO में भी आया है, ठीक है, अठारह या सत्रह के में आया था, देख लीजिएगा, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो कई बार ऐसे कुछ क्वेश्चन होते हैं वो भी मैं आपको दिखाते जाऊंगा। एक क्वेश्चन था बड़ा अच्छा है, वो सीडीएस में आया, सॉरी कैट में आया था, कैट में। तो कुछ क्वेश्चन क्या होते हैं मिक्स होते हैं, कैट के, SBI PO के, आप बोलो भैया कैट लेवल के आते हैं, कुछ कुछ क्वेश्चन आते हैं, मैं दिखाऊंगा। SBI PO mains में जो होते हैं और ibps po mains में तो कैट लेवल क्वेश्चन आ जाते हैं कुछ कुछ, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट लेते हैं question number nine, PO pre level का है। पीओ प्री में ऐसे क्वेश्चन भर भर के आते हैं। मैंने बताया था टाइम एंड वर्क में इजी क्वेश्चन बनते हैं, आपको बेसिक फंडा क्लियर है तो पाइप्स, टाइम और वर्क दोनों हो जाएगा। कुछ वैसा ही क्वेश्चन ये है, आई होप आपने बना लिया होगा। चलिए देखिए तीन पाइप है पी क्यू आर, ठीक है। पी और क्यू क्या है, इनलेट पाइप्स हैं, ओके, भर रही हैं। आर आउटलेट पाइप है। पाइप पी अकेले फिल करती है टैंक को 20 घंटे में। चलिए लिखते जाते हैं, ठीक है, ये इधर ले ले रहा हूं मैं। तो देखिए पी हमारी ना इनलेट पाइप है, तो इसको हम लोग क्या दिखाते हैं, प्लस से दिखाते हैं क्योंकि ये भर रही होती है। क्यू हमारी इनलेट पाइप है, इसको प्लस से दिखाते हैं। आर हमारी आउटलेट पाइप है, तो उसको हम माइनस से दिखा देंगे। पी अकेले 20 घंटा लेती है पूरा भरने में, ठीक है। उसके बाद एक इक्वेशन दी हुई है कि जो पी की एफिशिएंसी है वो क्यू की एफिशिएंसी का 75% है। तो जो पी की एफिशिएंसी है वो क्यू की एफिशिएंसी का 75%। अब देखिए ये सब चीज़ें मैं वही ऐड कर रहा हूँ जो कि मैं आप लोग फाउंडेशन पढ़ाऊंगा कि 75% देखते हैं आपको समझ में आना चाहिए कि ये 4 है तो ये 3 है। 75% मतलब क्या होता है, थ्री बाई फोर, तो इसका थ्री बाई फोर करेंगे तो ये आ जाएगा, ठीक है। अच्छा तो अच्छा फिर क्या कह रहा है कि efficiency of Q is double of pipe R. ये भी लिख सकते हैं कि जो क्यू की एफिशिएंसी है वो आर की क्या है, डबल है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत है। अच्छा एक बात बताओ, अगर जो आपकी एफिशिएंसी है, आपको पता होगा एफिशिएंसी और टाइम का इनवर्स रिलेशनशिप होता है, ठीक है, कि अगर इनकी एफिशिएंसी का रेशियो थ्री इज टू फोर है तो इनकी टाइम का रेशियो फोर इज टू थ्री होगा। ये बात समझ में आती है आपको, क्योंकि जो जितना ज़्यादा एफिशिएंट है वो उतना कम टाइम लेगा। तो इनके मैं टाइम का रेशियो अगर निकालूं तो फोर इज टू थ्री आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं करूं, देखो ध्यान से, ये किसका है, फोर पी का टाइम है, और लेकिन ये फोर किसके इक्विवेलेंट है, ट्वेंटी के इक्विवेलेंट है। तो अगर फोर ट्वेंटी के इक्विवेलेंट है तो थ्री किसके इक्विवेलेंट होगा, फिफ्टीन के। मतलब क्यू के, क्यू का जो हमारा डे मिल गया वो पंद्रह मिल गया, पंद्रह घंटे में पूरा टैंक भर देता है। ऐसे आर का भी निकाल सकते हैं क्योंकि आर और क्यू का रिलेशन दिया हुआ है। आर क्यू क्या रिलेशन है भाई, कि क्यू की एफिशिएंसी डबल है तो क्यू हाफ टाइम लेगा, तो क्यू हाफ टाइम लेगा मतलब आर कितने घंटा लेगा, तीस घंटा लेगा। तो आर क्या करते हैं, आर क्या करता है, तीस घंटे में पूरा टैंक खाली कर देता है, ठीक है। तो अब इससे आप बेसिक जैसे करते हो वैसे कर लो, बेसिक बेसिक तरीके से कैसे करोगे, इन तीनों का आप वो निकाल लो, एफिशिएंसी निकाल लो, इन लोग का वो निकाल लो, सॉरी टोटल वर्क कितना निकालना है, तो कितना आएगा एलसीएम, सिक्सटी आ जाएगा। तो इसकी एफिशिएंसी कितनी आएगी, तीन, इसकी एफिशिएंसी आएगी चार, और इसकी एफिशिएंसी आएगी माइनस पाँच। ये बात ध्यान रखिएगा, माइनस सॉरी माइनस दो, माइनस दो का मतलब समझ रहे हैं ना आप, ठीक है, कि ये खाली कर रहा है, हर घंटे दो यूनिट खाली कर दे रहा है ये, ठीक है। तो टोटल हमारे पास अगर मान लीजिए सिक्सटी लीटर टैंक का भरना है तो हमारे पास जो इफेक्टिव एफिशिएंसी है, क्योंकि तीनों को साथ में खोला गया है, देखिए यदि सभी पाइप एक साथ खोल दिए जाते हैं तो जब तीनों को आप साथ में खोलोगे तो ये भरेगा तीन, ये चार भरेगा, लेकिन उतने में दो खाली कर देगा। तो टोटल एक घंटे में कितना होगा, चार तीन सात माइनस दो, पाँच यूनिट। तो एक घंटे में जो टैंक भरा जाएगा वो कितना भरा जाएगा, पाँच यूनिट, ठीक है। तो अगर पाँच यूनिट करस्पॉन्ड कर रहा है सिक्सटी वर्क डन को, तो एक यूनिट किसको करस्पॉन्ड करेगा, ट्वेल्व आवर को। ठीक है, बात समझ में आ गई। इसका मतलब क्या है, जब तीनों मिल के काम करेंगे तो बारह घंटे में पूरा टैंक आपका भर जाएगा फाइनली, जो कि सिक्सटी यूनिट काम है। ठीक है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। इजी क्वेश्चन है, मैंने बोला टाइम एंड वर्क के आपको क्वेश्चन हमेशा ऐसे मिलेंगे, खासतौर से प्री लेवल पे हमेशा करने की कोशिश उनको करिए करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। फिर उसका लास्ट क्वेश्चन है, ये बहुत धमाकेदार क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपका मतलब पीओ का पेपर अगर टफ बनाएंगे ना वो, जैसे आपका सेवनटीन में दो हज़ार सत्रह में जो SBI PO आया था वो काफ़ी ठीक ठाक लेवल का आया था, मतलब उसकी कट ऑफ देखना पैंतालीस के आसपास गई थी। तो उस पेपर में इस टाइप का क्वेश्चन आया था, ऐसे मतलब उस उस तरह के पेपर्स में इस तरह क्वेश्चन आते हैं। और ये पेपर क्वेश्चन सीडीएस में भी आया है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन अगर टफ बनाएंगे तो वो इस तरह से बना लेंगे, बहुत करेंगे तो ठीक है, ज़्यादा प्री में से ऊपर नहीं जाएंगे वो, ठीक है। आप पढ़ो क्वेश्चन को पॉज करके खुद से करो, ठीक है। I hope आपने कर लिया होगा। अब देखते हैं, ठीक है, ट्रेन जो है फोर्टी फाइव मिनट ज़्यादा लेती है more than train B to travel distance of साढ़े चार सौ किलोमीटर, ठीक है। इंजन ट्रबल हो गया, स्पीड ट्रेन की घट जाती है, फिर वो तीस मिनट ज़्यादा लेती है ट्रेन से to complete the same journey. तो ए की हमको गति ज्ञात करना है, ठीक है, मतलब स्पीड निकालनी है ए की। देखिए पहले आप एक काम करो, देखो जो ए है ना, ए, तो ए का हमको नहीं पता टाइम ना, ठीक है, लेकिन ए फोर्टी फाइव मिनट ज़्यादा लेता है किससे, ट्रेन बी से, ओके। चलो मतलब इसको ऐसे ही बोल सकते हैं कि ए पैंतालीस मिनट ज़्यादा लेता है साढ़े चार सौ किलोमीटर ट्रैवल करने में, ठीक है। तो ऐसे ही बोल सकते हैं कि जो आपका बी है, बी है वो 45 मिनट्स कम लेता है ए से सेम दूरी कवर करने में साढ़े चार सौ किलोमीटर। आप बोलो भैया बी के क्यों घुसा रहे हो बीच में, क्योंकि यहाँ पे भी आप देखो ना तो सो it takes तीस मिनट्स मोर देन ए, तो ए से कंपेरिजन हो रहा है। तो हमने क्या किया, बी जो है पैंतालीस मिनट कम लेता है ए से सेम दूरी कवर करने के लिए। फिर क्या दिया जाता है कि इंजन ट्रबल की वजह से जो स्पीड है बी की वो एक चौथाई कम हो जाती है। देखिए लिखा हुआ है इसकी गति जो है एक चौथाई कम हो जाती है। तो यहाँ पे हम जरा बी की अगर बात करें तो बी की स्पीड की मैं बात करूं तो आपको पता है बी की स्पीड का क्या होगा, एक चौथाई कम हो जाएगी, मतलब अगर चार है तो तीन हो जाएगी। फिर आपको एक बात और पता होगी कि सेम दूरी को कवर करने के लिए जो स्पीड और टाइम है उनका रिलेशन इनवर्स होता है, ठीक है। तो अगर इनकी स्पीड का रेशियो चार गुणे चार बटे तीन है तो जो उनका टाइम का रेशियो होगा वो तीन बटे चार हो जाएगा। मतलब जो बी को इनिशियल टाइम लग रहा था और जो अभी टाइम लग रहा था उनके बीच में जो रेशियो है वो तीन इस टू चार हो जाएगा। और ये सिंपल सी बात है, स्पीड घटेगी तो टाइम बढ़ जाएगा, ठीक है। अच्छा अब आगे क्या करेंगे, फिर नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है, जब ये स्पीड घटती है तो टाइम बढ़ता है। फिर क्या होता है कि तीस मिनट वो ज़्यादा लेता है जितना ए लेता था, तो इसीलिए मैंने ए को सेंटर में लिखा कि ए से तीस मिनट वो अब ज़्यादा लेता है, कौन, बी।
ओके ठीक है, अब तीस मिनट ज़्यादा लेता है, पहले ए से पैंतालीस मिनट कम लेता था। तो एक बात बताओ, ये जो टाइम का गैप है, जो पहले तीन यूनिट था और अभी चार यूनिट है, तो ये जो एक्स्ट्रा टाइम है एक यूनिट का, तो जो एक यूनिट की वैल्यू है वो कितनी होगी? तीस मिनट। सही बोल रहा हूँ गलत बोल रहा हूँ? जो एक यूनिट की वैल्यू है that will be not thirty minute. आप सोचो ना कि पहले वो कितना टाइम ले रहा था, बी से ए से पैंतालीस मिनट कम, कितना, साढ़े चार सौ किलोमीटर सेम कवर करने के लिए। अभी कितना ले रहा है, ए से तीस मिनट ज़्यादा। तो आप गैप देखो ना, गैप जो गैप है तीन से चार का वो कितना है, पैंतालीस और तीस इधर, पचहत्तर मिनट का गैप है, ठीक है। तो जो एक यूनिट की वैल्यू आएगी that will be seventy five minute, ठीक है, क्लियर। आप किसी एक को निकाल लो, चाहे तीन निकालो चाहे चार निकाल लो, मान लो चार निकालते हैं तो जो फोर यूनिट की वैल्यू है वो कितनी हो जाएगी, फोर इंटू सेवेंटी फाइव, मतलब तीन सौ मिनट। कि अब उसको कितना लग रहा है, तीन सौ मिनट लग रहा है, इसका मतलब पाँच घंटे। अच्छा, और ए को क्या है, हमको तो ए का चाहिए, क्योंकि भाई हमको स्पीड ए की पूछी है ना, तो ए की स्पीड आपको निकालनी है, तो ए का डिस्टेंस, डिस्टेंस कितने कवर कर रहे हैं, साढ़े चार सौ किलोमीटर। तो ए टाइम कितना ले रहा है, ए टाइम ले रहा है तीस मिनट बी से कम, बी से तीस मिनट कम, ठीक है। तो तीन सौ मिनट में अपन क्या करेंगे, तीस कम कर देंगे, तो जो ए का टाइम है, तो जो ए का टाइम है वो कितना हो जाएगा, टू सेवेंटी मिनट, ठीक है। इसको आवर्स में कर लो, टू फोर्टी और थर्टी, साढ़े चार घंटे लगेंगे एक को। तो एक बात बताओ, साढ़े चार घंटे लगेंगे, कितने घंटे की, कितना किलोमीटर कवर करने में, साढ़े चार सौ किलोमीटर साढ़े चार घंटे में कवर करेगा, डिवाइड कर दो ना, कितना आ जाएगा, सौ आ जाएगा आंसर। बाकी ध्यान रखो, और जैसे मैं बता रहा हूँ, देखो कई चीज़ें इसमें ऐसी होंगी जो बेसिक से पढ़ रहा हूँ उनको बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा होगा, तो इसलिए मैं आप लोग के लिए फाउंडेशन वाला क्लास स्टार्ट करूँगा, जिसमें फाउंडेशन में क्या होगा, ये यूट्यूब पे चलेगा, जिसमें फाउंडेशन में क्या होगा कि ये जो चीज़ें मैं कर रहा हूँ, जैसे ये रेशियो बनाया मैंने, जो मैं मल्टीप्लिकेशन बहुत फास्ट कर रहा हूँ कि सेवेंटी फाइव फोर जा मैंने तुरंत ही लिख दिया, साढ़े तीन सौ लिखा, फिर ये सब किया, तो ये जो छोटी मोटी चीज़ें हैं ये आपको फाउंडेशन में सिखाएंगी। फास्ट कैसे स्पीड करते हो, मल्टीप्लाई कैसे फास्ट करते हो, रेशियो कैसे समझते हो, एक क्वार्टर को तुरंत ही ये सब कैसे लिखते हैं, ये सब फाउंडेशन में सिखाए जाएंगे। और जो लोग पढ़े हुए हैं उनको समझ में आ ही रहा होगा, तो आप लोग मेंस में डायरेक्ट पढ़ना कि मेंस में और अच्छे अच्छे क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। तो चलिए बाय बाय, अपना चार तीन चार दिन बचे हैं, अच्छे से पेपर दीजिए, ऑल द बेस्ट. ये क्लास हो गई, एक वीडियो मैं डालने की और कोशिश करूंगा जिसमें इसमें तो हमने क्या किया, हर तरह के अर्थमेटिक कवर कर ली, और अर्थमेटिक के अलावा जो और डीआई और ये जो स्पीड मैथ्स वाली चीज़ें होती हैं उनको टॉप पिक्स करूंगा कि जो पिछले पाँच साल में जो टॉप पिक्स हैं इनके, वो उठा के उसमें वीडियो में बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है। सो चलिए इसको देखिएगा, एंड आई होप इससे कुछ सीखने को मिला होगा। अगर सीखने को मिला होगा तो लाइक करना मत भूलना, और इसको शेयर कर दो यार जितना हो सके, मेरी पहली क्लास है, ठीक है। तो अपने दोस्तों के साथ टेलीग्राम ग्रुप में, अपने रिश्तेदारों में, भाई बहन, हर जगह शेयर कर दो जितना शेयर कर सकते हो, ठीक है। एंड, uh, That's it. बाकी मुझे रिव्यू जरूर बताना कमेंट सेक्शन में कि क्या कर सकते हैं और क्या इंप्रूव कर सकते हैं। कुछ कमी लगी हो तो ज़रूर बताइएगा उसको, क्योंकि उससे मैं इंप्रूव करूँगा तो आपको ही फ़ायदा होगा। और कुछ अच्छा लगा हो तो वो भी बताइएगा क्या अच्छा लगा, ठीक है, तरीके कैसे लगे और ये स्टेप्स और ये क्या बोलते हैं कॉन्सेप्ट कैसे लगे वो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो चलिए, and bye bye and take care.